बागेश्वर धाम वाले धीरेन्द्र शास्त्री को चुनौती देने वाले श्याम मानव को धमकी भरे फोन आ रहे हैं। इसके बाद nagpur पुलिस ने उस जगह की सुरक्षा बढ़ा दी है जहां वे ठहरे हुए हैं। आपको बता दें कि अंधश्रद्धा निर्मूलन समिति के संस्थापक अध्यक्ष श्याम मानव ने धीरेन्द्र शास्त्री को उनके सामने अपने चमत्कारों को दिखाने की चुनौती दी थी, जिसके बाद अब ये पूरा बवाल शुरू हुआ है। इस संदर्भ में हमारी संवाददाता क्षितिजा देशमुख ने श्याम मानव से खास बातचीत की।
अंधश्रद्धा निर्मूलन समिति के संस्थापक अध्यक्ष श्याम मानव हमारे साथ है। आपको धमकियों भरे मैसेज और फ़ोन आ रहे हैं, क्या धमकियां दी गई है, किस तरह की ये धमकियां है, क्या बताएं?
काफ़ी बार बार धमकियां आ रही हैं, गालियों के फ़ोन आ रहे हैं, मेरे फ़ोन पर आ रहे हैं, जो हमारे जो जो फ़ोन यंत्रणा पर उपलब्ध है उसमें आ रहे हैं। ये हमारे काम का हिस्सा है। जो फ़ोन आए उसमें एक फ़ोन पर ये धमकी आई कि तुम्हारा दाभोलकर कर देंगे, दूसरी मेरे फ़ोन पर धमकी आई कि दो बजे तुम्हारा आज मर्डर कर देंगे, गोली मार देंगे। तो इस ढंग की धमकियां तो आ रही है। पहले भी ऐसी धमकियां हमेशा आती रही हैं। जब कानून के लिए मैं प्रयास कर रहा था, दाभोलकर जी भी प्रयास कर रहे थे, दोनों को धमकियां आती थी। और तब मैंने कहा था कि मर्डर्स भी हो गए आगे चलकर, तो दाभोलकर जी का मर्डर हुआ, पानसरे जी का मर्डर हुआ, उसके बाद में कर्नाटक में गल कलबुर्गी और गौरी लंकेश जी का मर्डर हुआ। तो ये चार लोगों का तो ऑलरेडी मर्डर हो चुका है और इन लोगों ने किया है, इसलिए पुलिस उसके बारे में गंभीर है। मुझे पहले से दाभोलकर जी के मर्डर के दिन से ही मुझे सिक्योरिटी लगी है, वाई प्लस सुरक्षा है। पहले कांग्रेस की गवर्नमेंट थी, आर आर पाटिल गृहमंत्री थे, तब से ये सुरक्षा चल रही है। बीच में हमारे आज के गृहमंत्री पाँच साल तक मुख्यमंत्री और गृहमंत्री रह चुके हैं, तो वो सब ये चीज़ें जानते हैं। और महाराष्ट्र की पुलिस लॉ एंड ऑर्डर के बारे में बहुत ही जागरूक होती है, गृहमंत्री भी बहुत जिम्मेदार गृहमंत्री है, इसलिए मुझे उसकी चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। देवेंद्र जी पर मेरा पूरा विश्वास है, जो भी आवश्यक है वो सब चीज़ें वो करेंगे।
जिस तरह से आपने अभी देवेंद्र जी पर विश्वास है ऐसा कहा, आपकी बात उनसे इस मामले में हुई है। धीरेन्द्र शास्त्री जो है उन्हें आपने जो चुनौती दी उसके बाद से जो है बवाल है थमने का नाम नहीं ले रहा। इस पर आपसे आपने किसी राजनी मतलब राजनीति में व्यक्ति से बात की है?
नहीं, अभी तक बात नहीं की है, क्योंकि ये बात ऐसी दो मिनट में होने वाली बात नहीं है। अ, मैं इस समिति का सह अध्यक्ष हूँ, उस नाते से ही ये कंप्लेंट मैंने दर्ज कराने की कोशिश की है। और पुलिस अगर नहीं कर पाई तो वो चीफ है गृह मंत्रालय के, तो उनसे तो मुझे मिलना ही पड़ेगा। अ, मेरे कमेटी के अध्यक्ष जो है सामाजिक न्याय मंत्री होते हैं, लेकिन अभी नहीं है, इसलिए मुख्यमंत्री जी उसके कमेटी के अध्यक्ष हैं।
तो मुझे इस सब बारे में पुलिस का क्या कहना है उनसे लिखित फॉर्म में मुझे लेना पड़ेगा कि भाई क्यों आप कंप्लेंट दर्ज नहीं कर रहे हो, वो लायक नहीं है क्या, कानून में बैठती नहीं है क्या, ये सब लेकर मुझे वहाँ जाना पड़ेगा। मंत्रालय में हमें हमेशा ही मुझे जाना पड़ता है, हर हफ्ते में एक दो बार हम जाते ही हैं। तो मैं मुंबई में ही रहता हूँ, तो जब मैं जाऊँगा तब मंत्रालय में जाऊँगा, उनसे मिलूँगा, सब बातें उनके सामने रखूँगा, पूछूँगा भी कि क्या हमारी पोजीशन है, सरकार ने क्या करना चाहिए। मैं उनकी दिक्कत भी समझ सकता हूँ क्योंकि वो उस रामकथा में गए थे, इसलिए उनका नाम भी उसके साथ में एसोसिएट हुआ है। लोग ऐसा समझते हैं कि इसी कारण एक्शन नहीं हो रही है, तो ये उनकी दिक्कत क्या है, इसमें से क्या मार्ग निकाला जा सकता है, इस सब बारे में चर्चा होगी और फिर शासन की भूमिका क्या है ये स्पष्ट होगी। लेकिन मैं सुरक्षा के लिए उनसे मिलने की मुझे ज़रूरत नहीं लगती है, उतने वो बहुत एक्टिव गृह मंत्री है, उसके बारे में मुझे कोई चिंता नहीं।
बिल्कुल, जिस तरह से आपने धीरेन्द्र शास्त्री को चुनौती दी उसके बाद से हम देख रहे हैं कि कई संगठनाएं, हिंदुत्ववादी संगठनाएं जो है आपका विरोध कर रही है। इसके बाद अंधश्रद्धा निर्मूलन कानून जो है वो रद्द करने की मांग की गई है, आपका क्या कहना है इस पर?
जो विरोध कर रहे हैं उन लोगों ने ये सोचना चाहिए कि आप किस लिए विरोध कर रहे हैं। मैंने जो विरोध किया है धीरेन्द्र कृष्ण महाराज का, रामकथा के लिए नहीं किया, वो सनातनी होने के लिए नहीं किया, या फिर वो घर वापसी करते इसलिए नहीं किया है। मैंने केवल विरोध उनके ठगी का किया है। वो जो दावा करते हैं कि उनको अपने आप सब पता चलता है, ये किसी के लिए संभव नहीं, आज तक दुनिया में ये सिद्ध नहीं हुआ है। इसीलिए फ्रॉड एंड प्रूफ कंडीशंस के अंदर वैज्ञानिक प्रक्रिया के आधार पर वो ये चुनौती स्वीकार कर सिद्ध करे कि उनको सही में अपने आप सब समझता है, कोई भी जानकारी उन तक नहीं पहुंचती है। दूसरा, वो अपने दिव्य दरबार में लोगों के भूत प्रेत के विश्वास को बढ़ाते हैं। केवल बढ़ाते रहते तो वहां तक सीमित रहता तो बात अलग थी। वो कहते हैं आपको अमुक ने भूत लगाया, आपको टोटका लगा है, आपको किसी ने खिला दिया, खिला दिया ना, जादू टोना की चीजें खिला दिया, ये सब कहते हैं, लोगों के अंधविश्वास बढ़ाते हैं, लोगों के नाम लेते हैं कि आपको अमुक व्यक्ति ने लगा दिया, यानी इसका मतलब झगड़ा लगाते हैं। और इसके ही तहत काफी लोग पूरे देश में मारे जाते हैं। जादू टोण्याच्या संशयापायी मारहाण होणं आणि मारले जाणं, यानी टोटका टोना किया, इस संदेह के कारण हमारे देश में काफी लोगों को पीटा जाता है, उन पर बहिष्कार होता है और उनमें से काफी लोग मारे भी जाते हैं। इसीलिए एक कानून बना है, कई राज्यों में इस ढंग का कानून बना है, यह बहुत ज्यादा व्यापक कानून है। तो इस कानून का खिलाफ आप जाते हो तो क्या लोगों को मरने देना चाहते हो? जो लोगों को ठगते हैं उनका आप समर्थन करते हो? क्योंकि इस कानून में धर्म के खिलाफ एक भी बात नहीं, इस कानून में भगवान के खिलाफ एक भी बात नहीं। धर्म और भगवान के नाम पर जो ठगते हैं और जो अंधविश्वासों के कारण लोगों का नुकसान होता है, उसी के खिलाफ यह कानून है। और रहा सवाल कानून रद्द करने का, तो आप तो पहले से ही विरोध कर रहे थे, इसके बावजूद हम लोगों को कन्विंस कर पाए कि इसके खिलाफ कानून में भगवान और धर्म के खिलाफ कुछ भी नहीं है, केवल ठगी के खिलाफ है और लोगों को अंधविश्वास से बचाना है। इसीलिए महाराष्ट्र में सभी पार्टियों ने इसका समर्थन किया और सभी पार्टी के समर्थन से 2013 में यह कानून सम्मत हुआ।
मैं इन लोगों से इतनी विनंती करता हूं कि आप कानून को रद्द करवाना चाहते हो तो बहुत आसान चांस आपके पास में है, क्योंकि इस कानून के शेड्यूल टू में चमत्कार का प्रयोग प्रदर्शित कर कर लोगों को ठगना यह कानूनन अपराध है। यह किस आधार पर उभा खड़ा है कि इस दुनिया में कोई चमत्कार नहीं कर सकता। महाराज जी अगर nagpur में देवेंद्र जी की पुलिस के सुरक्षा में अच्छे ढंग से यह सिद्ध करे फ्रॉड एंड प्रूफ कंडीशंस के अंदर, तो इसका मतलब दुनिया में पहली बार दिव्य शक्ति ये सिद्ध हो जाएगा, यानी चमत्कार है ये सिद्ध हो जाएगा। कानून अपने आप निरस्त करना पड़ेगा, कोई किसी को बोलना भी नहीं पड़ेगा। मैं खुद विनंती करूंगा कि कानून को रद्द कर दीजिए, क्योंकि ये कानून गलत वैज्ञानिक चीजों के आधार पर खड़ा है। इसलिए उनको कोई मेहनत ही नहीं करनी पड़ेगी। चारों पार्टियां, बड़ी चार पार्टियां और बाकी पार्टियां सब मिलकर ये कानून को पूरी तरह से रद्द कर देंगे। इसलिए आप सारी मेहनत आप धीरेन्द्र महाराज जी को चुनौती स्वीकार कर चमत्कार सिद्ध करने के लिए प्रेरित कीजिए। फ्रॉड एंड प्रूफ कंडीशंस के अंदर उनके पास कोई जानकारी किसी भी माध्यम से नहीं पहुंचेगी ऐसे वातावरण में, और सही माने में दिव्य शक्ति सिद्ध हुई तो कानून भी रद्द होगा और मोदी जी का सबसे बड़ा प्रॉब्लम इस देश का खत्म हो जाएगा, क्योंकि उसके बाद में इस देश में एक भी टेररिस्ट एक्टिविटी नहीं हो पाएगी। बॉम्ब स्फोट की तैयारी हो रही है, महाराज के जरिए पहले ही पता चल जाएगा, हम रोक लेंगे। कोई अगर टेररिस्ट एक्टिविटी की तैयारी कर रहा है तो महाराज जी को पहले ही पता चल जाएगा दिव्य शक्ति के माध्यम से, और पूरे देश में एक भी टेररिस्ट एक्टिविटी इसके बाद नहीं होगी। तो उनके दिव्य शक्ति का उपयोग हम देश की सुरक्षा के लिए करेंगे। भक्तों के केवल छोटे से प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए क्यों उनकी दिव्य शक्ति जायज की जाए?
जिस तरह से आपने अभी बात की है धीरेन्द्र शास्त्री पर, तो आप पर यह भी कहा जा रहा है कि आप कांग्रेस की विचारधारा से जुड़े हो और आपका एक फ़ोटो वायरल किया जा रहा है जो भारत जोड़ो यात्रा में राहुल गांधी के साथ आपका फ़ोटो है, तो इस पर आप क्या बना, बताना चाहोगे दर्शकों को?
बिल्कुल, बहुत अच्छी बात है। एक बार मुझे याद आया, अचानक आपने सवाल पूछा, बांग्लादेश युद्ध के बाद में अटल बिहारी वाजपेयी ने कहा था कि इंदिरा गांधी दुर्गा है, तो क्या अटल बिहारी वाजपेयी जी ने कांग्रेस ज्वाइन कर ली थी? तब हमारे लिए इंदिरा गांधी जी हीरो थी, क्योंकि मैं खुद बांग्लादेश युद्ध में उसके पहले एक महीना वहां पर रिफ्यूजीज की सेवा कर रहा था। जयप्रकाश नारायण संगठन का मैं हिस्सा था। मैं विनोबा जी की पदयात्रा में भी शामिल था जब स्कूल में था। बुधानी पदयात्रा थी, तेरह साल तक पूरे देश में घूम रहे थे। पदयात्रा के बारे में मुझे आकर्षण है, उसे जन जागरण सही मायने में होता है, इसलिए मैं राहुल जी की पदयात्रा में शामिल हुआ। अब मैं राहुल जी की पदयात्रा में शामिल हुआ, इसका मतलब मैंने कांग्रेस ज्वाइन कर ली और उसके आधार पर यह सब काम कर रहा हूं क्या? मैं तो कांग्रेस के ही घर का हूं। मेरे पिताजी जनपद के उपाध्यक्ष थे, जनपद यानी पुरानी जेडपी।
जब मैंने इमरजेंसी लाई इंदिरा गांधी ने, जो हमारी हीरो थी, उन्होंने इमरजेंसी लाई, तब मैंने विरोध किया पहले ही दिन, जब इमरजेंसी हमें पता चली उसी रात को हमने पोस्टर्स लगाए। तब जो एमपी थे वर्धा के और जो एमएलए थी और मंत्री थी, वो मेरे पिताजी के रिश्तेदार थी दोनों। इसके बावजूद मैंने उनके खिलाफ आंदोलन किया, दस महीने जेल में गया। मेरे साथ में आरएसएस के लोग थे, आरएसएस के लोगों के साथ में ज़्यादा मैं नज़दीक उस कारण आ गया। उसके बाद में इमरजेंसी जब खुल गई और जनता पार्टी का गठन हुआ तो जनता पार्टी के प्रचार के लिए मैं चार पांच जिलों में घूमा और उसके बाद में जब मैं एमए सेकंड करने के लिए nagpur में आया, तब मैं तरुण भारत से जुड़ा। तब देवेंद्र जी फडणवीस जी के पिताजी गंगाधर जी फडणवीस बहुत एक्टिव थे और वो मुझे बिल्कुल बराबरी से ट्रीट करते थे, क्योंकि उनको बहुत अच्छा लगता था कि ये लड़का कॉलेज में होते हुए भी इमरजेंसी के खिलाफ जेल में गया है। बराबरी का हमारा रिश्ता वो मेरे साथ रखते थे, जबकि मैं बहुत उनसे छोटा भी था। इसके बावजूद हमने मिलकर यहाँ काम किया है। मैं तरुण भारत से चार साल जुड़ा रहा हूं। तरुण भारत में हर हफ्ते मैं आर्टिकल लिखता था, उनका जो वीकली था उसका मैं सह संपादक था। ये सब होने के बावजूद आप मेरे को उस विचारधारा के साथ जोड़ सकते हो क्या? मेरी विचारधारा अलग रही है। मैं दूसरों विचारधाराओं का, दूसरों की विचारधाराओं का हमेशा सम्मान करता हूं। ये हमारी सनातन धर्म की परंपरा रही है। सनातन धर्म में अलग-अलग विचारधारा ही रही और nagpur उसका उत्कृष्ट उदाहरण आज तक रहा है। nagpur में एक तरफ आरएसएस की विचारधारा अत्यंत प्रभावी है, दूसरी तरफ यहां अंबेडकर की विचारधारा भी उतनी ही प्रभावी है और दोनों विचारधारा एक दूसरे का सम्मान करते, एक दूसरे के साथ में झगड़ते नहीं है, अपने अपने विचार बहुत ताकत से रखते हैं। यहां बड़े-बड़े परिसंवाद सिंपोजियम होते हैं, लोग अपने विचार रखते हैं, दूसरे उनके विचार के विपरीत विचार रखते हैं, लेकिन फिर भी एक दूसरे के साथ में अच्छे संबंध रखते हैं, दोस्ती रखते हैं। तो मैं इतने सालों तक तरुण भारत से जुड़ा था, आरएसएस के प्रमुख बाला साहब जी देवरस ने मेरे काम को समर्थन दिया था, मेरा कभी आरएसएस ने ऑर्गेनाइज विरोध नहीं किया, इसलिए मैं आरएसएस विचारधारा का बन गया क्या? अगर मैं कांग्रेस जी, कांग्रेस में जाता हूं, राहुल जी के साथ में चर्चा करता हूं, मुझे बहुत आशा है उनसे, क्योंकि जिन मूल्यों को मैं मानता हूं कॉन्स्टिट्यूशन के, वो उन मूल्यों को मानते हैं। इक्वालिटी, फ्रेटर्निटी, लिबर्टी और जस्टिस, जो पहली बार मेरे जैसे व्यक्ति को मिला है। मैं एक किसान का बेटा हूं, पहले हमें कोई स्वतंत्रता इस ढंग की नहीं थी, इक्वालिटी नहीं थी, लिबर्टी तो थी ही नहीं, उसका पता ही नहीं था, क्योंकि एजुकेशन ही नहीं था तो कहां से पता चलेगा। ये सब चीजें आज के जमाने में हमें मिली है और वो कायम रहनी चाहिए। इसलिए मुझे लगा कि उनसे मैंने जाना चाहिए, उस यात्रा के साथ में जुड़ना चाहिए। हमारी बातें मेरे काम के बारे में हुई, उस काम में उन्होंने सवाल पूछा मुझे कि भाई आप nagpur में रहते हो तो आरएसएस के कैसा रहा आपके साथ में? तो मैंने कहा आरएसएस ने मुझे कभी ऑर्गेनाइज विरोध नहीं किया। और ये किस्सा सुनाया कि जब मेरी कंप्लेंट गई बाला साहब देवरस जी के पास तो मेरे संपादक को बुला लिया गया, क्योंकि चार साल मैंने उनके हाथ के नीचे काम किया है। तो उनको पूछा गया तो उन्होंने कहा कि एक आदमी तो भगवान के खिलाफ नहीं बोलता है, ना ही ये किसी धर्म के खिलाफ बात करता है, ये केवल ठगी के खिलाफ काम करता है। तो बाला साहब जी ने कहा कि हमारे कहा, हमको कहा हमारे घर में सांप चाहिए, मेहमान की लाठी से अगर सांप मरता है तो अच्छी बात है, यानी अंधविश्वास का काम कोई करता है और हमारे घर से सांप को बाहर निकालता है तो अच्छी बात है। ये बात मैंने राहुल जी के साथ में की। इतना ही नहीं तो उन्होंने पूछा आरएसएस के लोग कैसा आपका समर्थन कर सकते हैं? तो मैंने कहा आरएसएस की विचारधारा में सावरकर की विचारधारा मानने वाले काफी लोग हैं और सावरकर ने बहुत ही प्रोग्रेसिवली सामाजिक विचार रखे हैं। वो बहुत प्रोग्रेसिव थे सामाजिक विचारों के बारे में। आप जानते हो राहुल जी के सावरकर के बारे में क्या विचार है। इसके बावजूद मैंने ये बात कही और मेरे पत्रकार मित्र मुझे कहे, सावरकर पर मत बोल, सावरकर पर मत बोलो, ऐसा कह रहे थे, फिर भी बोला। और बाद में मैंने ये बात भी कही जो मैंने अभी कहा कि आप ये चार मूल्यों का समर्थन करते हो, इसके प्रति आपके मन में बहुत ही आग्रह है और इसलिए मैं आपका सम्मान करता हूं और आपसे मुझे आशा है। अब मैं कांग्रेस का कैसे हो गया और उसके कारण ये सब सुपारी लेकर काम कर रहा हूं, तो आज तक क्या मैं आरएसएस से सुपारी लेकर ये बाबाओं का भांडाफोड़ कर रहा था? क्योंकि मेरा समर्थन खुद बाला साहब देवरस जी ने किया था। ये, ये लिंक आप जोड़ोगे। उन्होंने कहा मेहमान की लाठी से, यानी वो भी मुझे अपना नहीं मानते हैं, मेहमान कहा है मुझे, जबकि मैंने चार साल तक काम किया है, जेल में उनके साथ रहे हैं, यानी आरएसएस के लोगों के साथ। उनको भी इसकी स्पष्ट कल्पना है कि मेरे विचार अलग है, लेकिन हमें ये परंपरा हमारी रही है, हम एक दूसरे के विचारों का सम्मान करते हैं। महाराष्ट्र में ये परंपरा बहुत सालों से रही, लेकिन अभी वो परंपरा टूटती नजर आ रही है।
Thank you. तो हमारे साथ श्याम मानव थे। धीरेन्द्र शास्त्री को चुनौती देने के बाद जो है विवाद जो है बवाल हो रहा है। उसके बाद जो है श्याम मानव को जो है जान से मारने की धमकी मिली थी। उसके बाद उनकी सिक्योरिटी को जो है महाराष्ट्र सरकार ने बढ़ा दिया है। कैमरा पर्सन राजकुमार मोड़ के साथ क्षितिजा देशमुख, BCN news nagpur.